एक बार फिर पीएचडी क्लासेस में। गाइस देखिए आज की वीडियो उन बच्चों के लिए जिनका हाल ही फ़िलहाल में जो है ssc selection post phase 11 के थ्रू जो एमईएस जेई की जो पोस्ट आई थी तो उसमें जिन जिनका स्क्रूटनी के लिए सिलेक्शन हुआ है तो आज मैं बताने वाला हूँ कि एक तो आपके dv की अपडेट बताऊँगा मैं कि उस पर क्या अपडेट है, और दूसरा मैं ये बताऊँगा कि आखिर इसकी work profile क्या होने वाली है, आपको क्या-क्या अलाउंसेस मिलेंगे जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा और क्या-क्या आपको सुविधाएँ मिलेंगी। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं इनकी जो जेई की पोस्ट बताने वाला हूँ, जो मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस थी आपकी मेस में, तो उसमें सबसे पहले देखो आपको जो है पे स्केल देखो कितना मिलेगा। आपको जो पे स्केल मिलेगा वो आपको ssc जे इन मेस MES जो है यूजुअली जो आपको दी जाएगी एक कॉम्पिटेटिव सैलरी दी जाएगी as per the seventh central pay commission. जो आपका सेवेंथ पे कमीशन है उसके अनुसार जो है आपको जो है सैलरी दी जाएगी। जो भी इंक्रीमेंट वगैरह जो होता है वो उसके सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार ही आपको दिया जाएगा। अगर मैं आगे बात करता हूँ कि आपको डियरनेस अलाउंसेस भी दिया जाएँगे, क्या दिए जाएँगे इसमें, they are eligible dearness allowances to compensate for inflation. मतलब अगर जैसे महँगाई भत्ता अगर बढ़ता है तो वो आपको दिया जाएगा। हाउस रेंट आपको दिया जाएगा, हाउस रेंट आपको दिया जाएगा, एच आर ए जिसे बोलते हैं, बेस्ड ऑन द लोकेशन, जिस, जिस लोकेशन पर आपकी पोस्टिंग होगी उसके अनुसार दिया जाएगा। यार वैसे एच आर ए जो है मेरे हिसाब से एच आर ए क्या ही लेना, क्योंकि इनके जो मिलिट्री के जो हेडक्वार्टर्स होते हैं या क्वार्टर्स होते हैं वही इतने अच्छे होते हैं कि आप वही ले लो तो ज़्यादा बेटर रहते हैं, जितना आप कहीं और रह के आप एच आर ए वगैरह लोगे तो ये काफ़ी अच्छा रहता है। ठीक है, इनके खुद के ही इतने अच्छे रहते हैं। अगर ये ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस मिलते हैं आपको, ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस आपको दिया जाएगा जिस हिसाब से आपकी लोकेशन वगैरह, मतलब जहाँ पे भी आपको पोस्टिंग होगी या जहाँ पे भी आपको भेजा जाएगा उस तरीके का जो भी ट्रांसपोर्ट अलाउंस होगा वो सब आपको क्या है मिलता है। आगे बात कर लेते हैं हम कि देखिए आपको देखो मेडिकल फैसिलिटीज़ भी मिलेगी। मेडिकल फैसिलिटीज़ जो आपको मिलेगी वो government employees often have success to the medical facilities and insurance coverage. तो मेडिकल फैसिलिटी यार काफ़ी अच्छी होती है यार इसकी। अगर मैं बात करूँ मिलिट्री की, मिलिट्री की फैसिलिटी जो है मेडिकल की वो काफ़ी अच्छी होती है। पेंशन वगैरह आपको मिलेगी, ठीक है, पेंशन मिलेगी आपको जो है, ठीक है, जो भी रिटायरमेंट के बाद जो पर्क्स वगैरह आपको सब चीज़ मिलेगी, पेंशन बेनिफिट्स मिलेगा आपको, रिटायरमेंट पर्क्स मिलेंगे आपको, ठीक है, as per the government norms, मतलब गवर्नमेंट का जो नियम है उसके अनुसार जो भी जिस हिसाब से भी बनता है वो सब आपको जो है फैसिलिटी आपको जो है जो है पेंशन वगैरह दी जाएगी। आगे बात कर लेते हैं जो लीव, लीव्स जो दी जाएँगी आपको, लीव दी जाएँगी, हॉलीडेज दिए जाएँगे, वो They are eligible for the various types of leave including जिसमें अर्नड लीव होगी, कैजुअल लीव होगी आपकी एंड मेडिकल लीव्स होगी, तो as as well as well as government recognised holiday, मतलब गवर्नमेंट के जो भी हॉलीडेज होते हैं उन सब की छुट्टियां आपको क्या है मिलेंगी। आगे क्या कहा है इन्होंने, आगे इन्होंने कहा है कि career career advancement, opportunity for promotion and career growth within the mess, मतलब इसके अंदर जितनी भी करियर ग्रोथ है, जैसे सेवन पे कमीशन है, सेवन पे कमीशन में जो भी करियर ग्रोथ ग्रोथ होगी वो सब चीज़ आपको जो है आपको दी जाएगी। अपॉर्चुनिटीज और प्रमोशन मतलब जिस जिस लेवल के इसमें है वो सभी आपको क्या है दिए जाएंगे। मतलब यार काफ़ी अच्छी जो है ये वैकेंसी है। इसमें होने के बाद ये मान लो आपकी लाइफ सेट है, इसके बाद आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो है मिलिट्री में जाना ही यार अपने आप में एक बड़ी बात है। जो आप एक इंडियन आर्मी की जॉब में अगर आप हो और जो है देश को रिप्रेजेंट कर रहे हो तो ये काफ़ी एक बड़ी मात्रा होती है। तो देखिए यहाँ नीचे इन्होंने कहा है कि सबसे जो अच्छी लाइन है वो ये वाली लाइन है। देखिए इन्होंने कहा है कि जॉब सिक्योरिटी, जॉब सिक्योरिटी क्योंकि government jobs jobs offer job security and stability, ये सबसे जो है बिल्कुल इन्होंने हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ट्रू बात कही है इन्होंने कि सबसे बड़ी बड़ी आपकी जो सिक्योरिटी स्टेबिलिटी मिल जाती है आपके करियर को, कि एक जो आप बेरोज़गार हैं और आपको एक इतना अच्छा करियर ग्रोथ और स्टेबिलिटी आ जाएगी आपकी लाइफ में और आपकी लाइफ क्या होगी बिल्कुल चेंज हो जाएगी मतलब, ठीक है, हर जगह आपको क्या है इज्जत मिलने लग जाएगी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि यार आपका डीवी कब तक होगा। तो यार देखिए डीवी को कोई चाहे कुछ भी कहे, पर अभी तक देखो आज क्या है, आज देखो तीस तारीख हो गई है और मैंने ये बात इस महीने में शुरू से ही मैं कहता आ रहा हूँ कि इस महीने डीवी नहीं होगा, क्योंकि मेरी जो वीडियो जो रोज़ देखते हैं उन्हें पता है कि मैंने कहा था डीवी इस महीने बिल्कुल नहीं होगा। और आप देख लीजिए आज तीस तारीख हो गई, अभी तक डीवी पर कोई भी अपडेट नहीं आई है। लोग बाकी लोग कहते हैं पच्चीस में आ जाएगा, तेईस में आ जाएगा, बीस में आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो देखा आया क्या कहीं नहीं आया, क्योंकि मुझे पता है कि इस महीने बिल्कुल नहीं आएगा डी ए डीवी की कोई भी अपडेट। तो ये आपको अगले महीने नवंबर में आपको डीवी की कुछ ना कुछ अपडेट आपको देखने को मिलेगी और जैसे भी कोई अपडेट आती है तो इस चैनल पे मैं आपको सबसे पहले आपको अपडेट दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अगर कोई भी क्वेरी है तो यार कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं अधिकतर जो है रिप्लाई करता हूँ सभी कमेंटों का, ठीक है। जितनी भी आप कमेंट अगर करते हो तो मैं रिप्लाई करता हूँ। Thank you so much for watching my video, thanks.